बॉलीवुड फिल्मों के अंदर आपने सईद जाफरी नाम के एक एक्टर को तो देखा होगा, जो कि करेक्टर अभिनय किया करते थे, यानी कि चरित्र अभिनेता थे। पिता का रोल, भाई का रोल, किसी डॉक्टर का रोल, वकील का रोल, ऐसे रोल वो किया करते थे। इन्हीं रोलों को चरित्र अभिनय कहा करते हैं, यानी कि चरित्र रोल होते हैं ये। दोस्तों, मौत से पहले सामने आया था एक बहुत बड़ा सच, जिसको अगर आप जान जाओगे तो आपको सईद जाफरी से नफरत हो जाएगी। आखिर वह क्या सच था जो मौत से पहले खुला था, और सईद जाफरी फिल्मों में कैसा अभिनय करते थे, क्या इनका कैरियर रहा है और कैसे इनकी मौत हुई है, इसके बारे में भी यहाँ पर पूरी जानकारी हम लेने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानियां चैनल में आपका स्वागत है। सईद जाफरी 70-80 के दशक में ये लोगों के दिलों में चरित्र अभिनेता के रूप में राज किया करते थे। इनकी जो अभिनय की क्षमता थी बहुत ही गजब और लाजवाब थी। दोस्तों, किसी भी रोल में, किसी भी किरदार में यह ऐसे फिट हो जाया करते थे कि जैसे वह रोल, वह किरदार इन्हीं के लिए बनाया गया है। कद जितना छोटा, अदाकारी उतनी ही गहरी हुआ करती थी इनकी। शतरंज के खिलाड़ी जो फिल्में आई थी, शतरंज के खिलाड़ी, चश्मे बदूर, राम तेरी गंगा मैली, इनसे लेकर के गांधी फिल्म तक न जाने कितनी ही फिल्मों में यादगार रोल करके शहीद लोगों के दिलों पर राज करते थे। बहुत ही गजब की अदाकारी थी इन फिल्मों के अंदर इनकी। शहीद पंजाबी मुस्लिम परिवार में 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को पैदा हुए थे। इनका जन्म हुआ था पंजाबी मुस्लिम फैमिली के अंदर। उनके पिता डॉक्टर थे और वो चाहते थे कि बेटा भी पढ़ लिख करके डॉक्टर ही बने, यानी कि डॉक्टर बन जाए। दोस्तों, इसी वजह से सईद को पहले मिंटो सर्किल अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ाया गया और वहाँ से जब पढ़ाई पूरी हो जाती है तो उसके बाद उनको अमेरिका भेज दिया जाता है पढ़ाई करने के लिए। अब दोस्तों, यहाँ पर सईद हिंदी फिल्मों में भले ही चरित्र अभिनेता थे, मगर वो लंदन में बीबीसी से लेकर ब्रिटिश फिल्मों के बेजोड़ अभिनेता भी हुआ करते थे। वो हॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया करते थे, हिंदी फिल्मों में तो काम करते ही करते थे। वो लंदन में ही बस गए थे और दोस्तों 15 नवंबर 2015 के दिन उनको अचानक ब्रेन हेमरेज हुआ था और वो फर्श पर गिरकर बेहोश हो जाते हैं और घर वाले जब तक उनको देखते हैं तब तक उनकी मौत हो जाती है। उनकी मौत से पहले उनका एक हैरान करने वाला सच सामने आया था और जिसके बाद वो लोगों के दिलों से उतर गए थे। आखिर वह सच क्या था उसके बारे में भी अब जानने वाले हैं। असल में जब वो 19 साल के थे तब दिल्ली की एक लड़की जो 17 साल की है, बहुत सीधी सादी है, मेहरूनेमा उसका नाम था और वो ऑल इंडिया रेडियो में संगीत कार्यक्रम किया करती थी, यानी कि ठीक ठाक थी, पढ़ी लिखी थी।
दोस्तों, दोनों ने साल उन्नीस सौ अट्ठावन में शादी कर ली थी, लेकिन सईद जो जाफरी होते हैं वो ब्रिटिश कल्चर से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, यानी कि अंग्रेज़ों के कल्चर से ज़्यादा प्रभावित थे। वो अंग्रेज़ों की नकल किया करते थे और उनकी तरह ही बातचीत करते थे और यहाँ तक कि उनकी तरह ही सूट वूट पहनना, घूमना उनको बहुत पसंद था। सईद ब्रिटिश कल्चर की इतनी नकल करते थे कि खाना पीना भी अंग्रेज़ों के जैसा ही खाया करते थे। दोस्तों, मगर उनकी पत्नी मेहरुनिमा एक साधारण मुस्लिम परिवार से थी, उनका साधारण मुस्लिम परिवार था और दोस्तों जिसमें वो भारतीय संस्कार रचे और बसे हुए थे, यानी कि जो उनकी पत्नी थी वह भारतीय थी, पूरी तरह से भारतीय संस्कार उनके अंदर बसे थे, रचे थे। लेकिन ये तो अंग्रेज़ बनना चाहते थे, अंग्रेज़ों की तरह चलना, अंग्रेज़ों की तरह पहनना, अंग्रेज़ों की तरह खाना। अब यहाँ पर इनकी पत्नी सादा स्वभाव की, ये खुद अंग्रेज़, तो यहाँ पर बात कैसे बनती। दोस्तों, यहाँ पर जो उसकी पत्नी थी वो एक प्यार करने वाली और देखभाल करने वाली पत्नी और माँ थी। माँ इसलिए कहेंगे क्योंकि उनकी तीन बेटियाँ इन दोनों की हो चुकी थी, एक सकीना, लिया और नीरा। ये तीन बेटियाँ उनकी पैदा हो चुकी थी शादी के कुछ दिनों के बाद। सईद चाहते थे कि उनकी पत्नी भी भारतीय संस्कार छोड़ करके ब्रिटिश कल्चर को अपना ले और ब्रिटिश लड़की बन जाए। वो रोज़ उनको परेशान करते, डांटते, फटकारते और अंग्रेज़ों की नकल करने के लिए कहा करते थे कि तुम अंग्रेज़ बन जाओ, अंग्रेज़ों की तरह रहो, अंग्रेज़ों की तरह कपड़े पहनो, अंग्रेज़ों के जैसी लाइफस्टाइल को जियो। जब मेहरुनिमा अंग्रेज़ कल्चर की नकल ना कर सकी तो सईद उनसे नफरत करने लगे और बात करना ही उन्होंने उनसे बंद कर दिया था। पति की इन हरकतों से मेहरुनिमा एक जिंदा लाश बनकर रह गई थी। दोस्तों, इसी बीच सईद जाफरी का अफेयर अपनी को स्टार जेनिफर से हो गया था, जो उनके साथ हॉलीवुड फिल्मों में काम किया करती थी। जेनिफर एक्ट्रेस थी, अदाकारा थी। फिर 1966 में अपनी पत्नी को तलाक दे करके और तीनों बच्चों को छोड़ करके जेनिफर के पास चले गए थे यह जो एक्टर थे सईद जाफरी। अब यहाँ पर पत्नी अकेली रह जाती है, बच्चे भी रह जाते हैं अकेले, उनको असहाय निसहारा छोड़ करके चले गए थे। तो ऐसे पुरुष भी किसी को ना दे दोस्तों। उसके बाद क्या होता है, उन्होंने जेनिफर से शादी कर ली और लंदन में बस जाते हैं। हालाँकि सईद जाफरी को ज़िंदगी ने खूब सबक सिखाया था, जैसा उन्होंने कृत्य किया था। मेहरूनिमा उनकी पत्नी उनका बहुत ख्याल रखती थी। वहीं जेनिफर जो नई पत्नी थी, उनके लिए वो सिर्फ एक इंसान थे जिससे उन्होंने शादी की थी, यानी कि नई पत्नी उनका इतना ख्याल नहीं रखा करती थी जितना उनकी पहली पत्नी रखा करती थी। पहली पत्नी में हिंदुस्तानी कल्चर था, हिंदु, हिंदुस्तानी संस्कार थे, लेकिन इनको तो अंग्रेज बनने की चुल मची थी और अब इनको यहाँ पर यह भुगतना पड़ रहा था।
ना वो सईद जाफरी से प्यार करती थी जो नई पत्नी थी, और ना ही मेहरूनिमा जैसा प्यार करती थी। दोस्तों, यहाँ पर जेनिफर के लिए सबसे पहले उसका कैरियर था, उसके बाद कुछ और था। यहाँ तक कि अपने पति को भी ज़्यादा भाव वह नहीं दिया करती थी क्योंकि अंग्रेज नहीं थी। दोस्तों, सईद ने खुद अपनी डायरी में कबूला था कि वो मेहरूनिमा को बहुत याद करते हैं, क्योंकि अच्छे इंसान की पहचान तब होती है जब वह या तो मर जाता है या उससे दूरियाँ बन जाती हैं, वरना जब तक नज़दीक रहते हैं तब तक इंसान की अच्छाइयाँ नज़र नहीं आती हैं लोगों को। ऐसा ही यहाँ पर इस केस में हुआ था। अब डायरी में लिखने से क्या होता है, वो कहते हैं कि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। जेनिफर और सईद एक घर में रहने वाले दो अलग-अलग लोग थे जो कभी एक ना हो सके पूरी ज़िंदगी भर। उनकी विचारधाराएं धाराएं अलग और अलग-अलग से ही वो रहा करते थे। पति पत्नी भले ही थे लेकिन दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते थे। सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह, जैसे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हो ज़िंदगी का, इस तरह से ज़िंदगी गुजर रही थी। कहानी में ट्विस्ट तब आया जब एक दिन सईद जाफरी एक आर्टिकल पढ़ रहे थे। दोस्तों, शूटिंग पर जाया करते थे, बहुत बिजी बिजी रहा करते थे, तो एक दिन बैठे हुए आर्टिकल पढ़ रहे थे। उसमें अमेरिका की उभरती हुई भारतीय महिला शेफ, जिसका नाम होता है मधुर, असल में वो जो मधुर नाम की महिला थी वह उसकी पहली पत्नी मेहरूनिमा ही थी, उसके बारे में छपा हुआ था। और यहाँ पर मैगजीन में यह अपनी पत्नी को देखकर चकित हो जाते, जो इनकी पहली पत्नी मेहरूनिमा थी और उनका नाम भी बदल चुका था, उनका नाम था अब मधुर। उनकी हाल ही में इंडियन रेसिपी से जुड़ी किताब a taste of India launch हुई थी और उसके बारे में उस आर्टिकल में छपा हुआ था। जब सईद ने शेफ मधुर की फोटो देखी तो झटका सा लग गया और वो मेहरूनिमा यानी कि पत्नी थी उसकी, उसको देख करके एकदम से चौंक जाते हैं कि यह मैं क्या देख रहा हूँ। सईद भरोसा ही नहीं कर सके कि मेहरूनिमा इतनी खूबसूरत और स्मार्ट हो चुकी है। दोस्तों, उनको तो लगता था कि यह गांव की गंवेरी रहेगी, इसके अंदर कोई अकल नहीं है, लेकिन अब वह एकदम से स्मार्ट हो चुकी थी और सुंदर भी हो चुकी थी। सईद से रहा नहीं गया, वो अगले ही दिन शूटिंग छोड़ करके फ्लाइट से अमेरिका पहुंच गए ताकि मधुर जाफरी से जाकर मुलाकात की जा सके। अब यहाँ पर क्या होता है, बड़ी मुश्किल से मधु का पता खोज करके जब वो मधु से मिलने के लिए घर पहुंचते हैं तो मधु ने सईद से मिलने के लिए साफ मना कर दिया कि मैंने मुझे नहीं मिलना इससे। दोस्तों, पर बड़ी मुश्किल से आखिरी बार उनके बच्चे उनसे मिलने के लिए राजी हुए तो बच्चों ने पूरी कहानी अब अपने पिता सईद को सुनाई। बच्चों ने बताया, जब सईद ने पत्नी को तलाक दे दिया था तो उनके तीन साल बाद उसकी ज़िंदगी में अमेरिकन म्यूजिशियन आए जो वायलिन बजाया करते थे, उनका नाम था सैनफोर्ड एलन। वह उनकी माँ की ज़िंदगी में आते हैं और फिर उन्होंने मेहरूनिमा को वैसे ही अपना लिया था जैसी वो थी, कोई चेंजिंग नहीं किया, जैसी थी वैसी अपना लिया।
उनके तीनों बच्चों को भी अपना नाम दे दिया था उसने और दोनों ने साल उन्नीस सौ उनहत्तर में शादी कर ली थी और मेहरुनिमा ने अपना नाम मधुर रख लिया था। दोस्तों, इसके बाद वो बच्चों के साथ अमेरिका चली गई थी। यहीं पर वो एक मशहूर शेफ और एक अच्छी अभिनेत्री भी बन जाती हैं। वह एक्टिंग भी करने लगती हैं और एक बड़ी ऊंचे दर्जे की एक्ट्रेस भी बन जाती हैं। सईद जाफरी ने कबूल किया था कि वो मेहरुनिमा को छोड़कर सारी उम्र पछताते रहे। दोस्तों, यह सब बात सुन करके जो सईद जाफरी होते हैं वह अपने ऊपर बड़ी गिलानी करते हैं और सोचते हैं कि मैंने यह बहुत गलत किया जो अपनी पहली पत्नी को छोड़ दिया, क्योंकि पूरे जीवन भर इनको संतुष्टि नहीं मिली थी। प्यार अपनी जगह होता है, पैसा अपनी जगह होता है। दोस्तों, प्यार बड़ी चीज़ होती है पैसे से भी। दोस्तों, आपको क्या लगता है यहाँ पर सईद जाफरी ने यह अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल की थी या फिर नहीं की थी? उसने अपना जीवन ऐसे जिया जो उसको चाहिए था अंग्रेज़ों के बीच में, या फिर उसने भूल की थी? आपको जो भी लगता है कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख सकते हैं। यानी कि एक इंसान शादी करता है एक सीधी सादी लड़की से, उसको अंग्रेज़ बनाने की कोशिश करता है, लेकिन वह नहीं बनती है, सादा रहती है। फिर वह उसको छोड़ करके, अपने बच्चों को भी छोड़ करके एक अंग्रेज़ लड़की से शादी कर लेता है। लेकिन अंग्रेज़ों में इतनी ज़्यादा भावनाएं नहीं होती हैं रिश्ते निभाने की, वो तो बस अपने काम से काम रखते हैं, सिर्फ एक कॉन्टैक्ट की तरह रिश्ते निभाते हैं। वहाँ पर उसके बाद उसकी जो पत्नी होती है वह एक अंग्रेज़ से शादी कर लेती है और फिर अमेरिका में जाकर छा जाती है, एक एक्ट्रेस बन जाती है और एक बहुत ही अच्छी एक मेड बन जाती है। दोस्तों, किताब भी पब्लिश हुई थी उनकी और यहाँ पर वे बहुत पछताते हैं, बच्चों को छोड़ा, पहली पत्नी को छोड़ा और नई पत्नी से उसको कुछ भी नहीं मिला और अंततः यह 2015 में इनकी मौत हो जाती है ब्रेन हेमरेज की वजह से। तो इंसान क्या लेकर आया था और क्या लेकर जाएगा, ऐसे ऐसे वाक्य जब सुनते हैं तो लगता है कि इंसान तो बस व्यर्थ की भागदौड़ में लगा हुआ है, कुछ नहीं जाएगा इंसान के साथ, सिर्फ प्यार जाता है। लोगों से प्यार करिए, अपने परिवार में बच्चों से, अपनी पत्नी से, अपने माँ बाप से प्यार करिए, यह सबसे बड़ी अमूल्य निधि है। दोस्तों, अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगता है और यहाँ पर सईद की कौन सी फिल्म आपको अच्छी लगती थी और इनके जीवन के बारे में आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी दूसरे कलाकार के जीवन के बारे में। तब तक आप खुश रहें, देखते रहें फिल्मी कहानी चैनल। जय हिंद, जय भारत।